मेरा पहला सवाल तो यही है कि ये तीन राज्यों के चुनाव नतीजे हिंदी पट्टी के खासतौर पर, इन्हें आप किस तरह से देखते हैं? ये कितना बड़ा धक्का कांग्रेस के लिए है, कितना बड़ा धक्का इंडिया के लिए है और मोदी और उनकी पार्टी के लिए ये कितना बड़ा, बड़ी सौगात है?
देखिए, जहाँ तक कांग्रेस पार्टी का सवाल है तो इसमें कोई शक नहीं है कि कांग्रेस पार्टी को बहुत ज़बरदस्त धक्का लगा है, क्योंकि दो राज्य जहाँ वो हुकूमत में थे, सरकार में थे, वो दोनों राज्य उन्होंने खो दिए। Rajasthan बड़ा राज्य है और Chhattisgarh, और <clears throat> Madhya Pradesh जहाँ वो बहुत ही ओवर कॉन्फिडेंट थे कि इस बार Madhya Pradesh उनकी झोली में आएगा, वहाँ पर वो बुरी तरह पराजित हुए हैं। तो कांग्रेस को झटका लगा है, कांग्रेस को आत्ममंथन करने की बहुत आवश्यकता है। आ, लेकिन एक तरह से अगर आप देखें विपक्षी गठबंधन के दृष्टिकोण से, तो मैं समझता हूं कि शायद कांग्रेस का कमजोर होना आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए एक अच्छा संकेत है, क्योंकि तब कांग्रेस जो वो धौंस जमाती, बाकी जो पार्टियां हैं इंडिया गठबंधन में, वो धौंस जमाने की स्थिति में अब वो नहीं है, और इसलिए ज़्यादा अच्छे वातावरण में सीटों के बंटवारे के बारे में चर्चा होगी जब भी इंडिया गठबंधन इन प्रश्नों को हाथ में लेता है। उसके साथ और
लेकिन यशवंत, जब कांग्रेस कमजोर होती है, जिसे 200 सीटों पर बीजेपी से सीधा मुकाबला करना है, हिंदी पट्टी में खासतौर से कई प्रदेश ऐसे हैं जहां उसी को बीजेपी से भिड़ना है, अगर कमजोर होती है तो इससे विपक्ष कैसे मजबूत होगा?
देखिए, एक तो मैं तब इसको स्पष्ट कर दूं पहले, क्योंकि गोदी मीडिया होना एक बहुत बड़ा एडवांटेज है, बहुत बड़ा एडवांटेज है। तो इसलिए आपने जो कहा शुरू में कि अब तो क्या होगा, लोकसभा भी हाथ से निकल गया क्योंकि ये राज्य चले गए। जयराम रमेश का एक आया है कि 20 साल पहले या कभी ऐसे ही हुआ था और हम लोग जीते थे और सरकार हम लोगों ने बनाया था। लेकिन उस बात को एक मिनट के लिए अगर नज़रअंदाज भी कर देते हैं तो मैं ये कहूँगा कि इन तीन राज्य, तेलंग, तेलंगाना का जिक्र मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, इन तीन राज्यों में जो लगभग साठ इकसठ सीटें हैं लोकसभा की, उसमें पिछले चुनाव में
पैंसठ सीटें, पैंसठ सीटें, सिक्सटी फाइव।
65, तो 65 में अगर मैं गलत नहीं हूं तो कांग्रेस को केवल तीन सीटें मिली थी।
तीन सीटें आउट ऑफ 65। तो मुकेश जी सोचिए कि इन राज्यों में bjp लोकसभा के सीटों के दृष्टिकोण से चरम पर है, पीक पर है। अब जब तक वो दूसरे प्रदेशों से इन प्रदेशों में लोकसभा की सीटें नहीं लाते हैं, तब उसमें बहुत बड़ा इजाफा नहीं होगा। अगर हम ये मान लें कि Chhattisgarh में और Madhya Pradesh में और Rajasthan में इनको 100% लोकसभा की सीटें मिलेंगी, तो कितने सीटें बढ़ती हैं? तीन। तो ऑलरेडी यहाँ पर लोकसभा की सीटें bjp के पास हैं पिछले चुनाव से, और यहाँ से और आगे जाने का रास्ता बहुत प्रशस्त नहीं है, पीछे जाने का रास्ता साफ दिखाई दे रहा है। और मैं मानता हूं कि इस हार से सबक लेते हुए विपक्षी दलों को और विशेषकर कांग्रेस पार्टी को लोकसभा के तैयार की चुनाव की तैयारी में लग जाना चाहिए। और bjp का स्ट्रेंथ क्या है आज के दिन? bjp के दो बहुत बड़े स्ट्रेंथ हैं। एक मिनट के लिए मोदी जी को अगर किनारे भी कर देते हैं तो एक है कि उनका संगठन बहुत मजबूत है। मैं तो उस पार्टी में रहा हूं, मैं जानता हूं कि जिस तरह बूथ लेवल तक bjp की मौजूदगी है, जितनी तन्मयता से उसके कार्यकर्ता बूथ लेवल पर काम करते हैं मुकेश जी, उतना दूसरे पार्टी के लोग नहीं करते हैं। नंबर दो, उसके पास संसाधन बहुत है जो दूसरी पार्टियों के पास नहीं है। तो इन दोनों का मुकाबला करना पड़ेगा आपको। कैसे करेंगे? एक तो आपको संगठन को मजबूत करना पड़ेगा बूथ स्तर तक, क्योंकि सचमुच की लड़ाई चुनाव के दिन बूथ बूथ में होती है। बूथ में आप कमजोर हैं तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे।
केवल चार महीने में ये संभव है क्या?
नहीं नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि चार महीने में बहुत कुछ किया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो पार्टी जहां पर है उन पार्टियों के बूथ लेवल संगठन नहीं है, हैं। केवल रिव्यू होना चाहिए कि भाई है कि नहीं आपका। आप अगर ये सीट डिमांड कर रहे हो, इसमें 2000 बूथ्स हैं, तो आपका कितना संगठन है 2000 बूथ्स पर, कितने बूथ्स पर आपका संगठन है? ये आपस में चर्चा होनी चाहिए। जहां नहीं है वहां पर लगना चाहिए और दो दो महीने के भीतर ये तय करना चाहिए कि भाई हम इसको कंप्लीट कर देंगे। फिर जहां तक रिसोर्सेज का सवाल है तो वो हर पार्टी को जो जहां से लड़ेगा उसको उसका इंतजाम करना पड़ेगा। bjp का मुकाबला तो नहीं कर सकते, लेकिन जितनी हद तक दूर जा सकते हैं मुकाबला करने की दिशा में, उतना उनको करना चाहिए। तो इसलिए ये कह देना कि अब लोकसभा का चुनाव भी हो गया, अगर यही तर्क है तो फिर लोकसभा का चुनाव बंद कर दो और कहो भाई मोदी जी जीत ही गए हैं, जब तक जीवित है तब तक वही शासन करेंगे। ये चुनाव उनाव कराने से क्या फायदा, बहुत पैसे खर्च होते हैं, प्रजातंत्र बहुत खर्चीला एक खर्चीली व्यवस्था है, इसलिए इसको करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन
ये तो मोदी जी का दावा है, ये मोदी जी का दावा, और आप ठीक कह रहे हैं कि गोदी मीडिया भी इसी तरह से प्रोजेक्ट करने में लगा है कि ये मोदी है तो मुमकिन है, मोदी का करिश्मा है, मोदी चमत्कार कर चुके हैं तीन राज्यों में, आगे भी करेंगे 2014 में।
हाँ, मैं मानता हूं कि तीन राज्यों के चुनाव से बीजेपी की लोकसभा सीटों में इन, इनके नतीजों से, चुनाव के नतीजों से लोकसभा की सीटों में कोई भी बढ़त नहीं होने जा रही है, बढ़ोतरी नहीं होने जा रही है, क्योंकि सब ऑलरेडी इनके पास है। और ये मीडिया में कोई इसको पॉइंट आउट नहीं कर रहा है कि भाई पैंसठ में है, सिक्सटी टू सीट्स उनके पास है, बासठ, सिर्फ तीन है विपक्ष के पास। ये पॉइंट आउट होना चाहिए। मैंने तो जितना मीडिया देखा और टेलीविजन चैनल्स देखे, कहीं पर ये बात नहीं आ रही है। तो ठीक है, आप अब बासठ सीट आपके पास ऑलरेडी है, आराम कीजिए। अगर आप लोकसभा में बासठ की बासठ जीत भी जाते हैं तो इजाफा नहीं ना हुआ।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।